हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी दशहरा। तो आज मैंने बनाई है सेब की खीर और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने सेब की खीर किस तरीके से बनाई है। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक गिलास दूध, ये फुल क्रीम दूध लिया है मैंने। चार से पाँच इलायची को मैंने अच्छे से कूट लिया है, एक सेब ले लिया है, थोड़ा सा ये लिया है मैंने ताज़ा नारियल, इसको बारीक बारीक लंबे लंबे पीस में काट लिया है। और ये ले ली है मैंने चीनी, इसमें से हिसाब से डालूंगी मैं अपनी खीर में। सबसे पहले हम अपने सेब को कद्दूकस कर लेंगे। देखिए यहाँ पर मैं बिना छिला हुआ सेब ही कद्दूकस कर रही हूँ। अगर आपको छिलका पसंद नहीं है तो आप सेब का छिलका निकाल सकते हैं। अब ये हमारा सेब तैयार है खीर बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है, उसमें चढ़ा लूँगी थोड़ा सा देसी घी। देसी घी को गर्म होने के बाद सबसे पहले डाल देंगे उसमें सेब और सेब को अच्छे से चलाते हुए पका लेंगे। जब तक कि सेब का पानी अच्छे से ख़त्म ना हो जाए तब तक सेब को पका लेना है। देखिए सेब की खीर पाँच से दस मिनट में तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। जब कुछ समझ में ना आए और मीठा खाने का मन हो तो आप सेब की खीर फटाफट से बना सकते हैं और आप इसे किसी व्रत में भी खा सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और खाने में अच्छी लगती है। तो यहाँ एक सेब से और एक गिलास दूध से दो से तीन मेंबर्स के लिए खीर तैयार हो जाती है। तो इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है, तो आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब ये देखिए सेब हमारा ड्राई हो गया है। जब ये अच्छे से लगेगा कि बिल्कुल ड्राई हो गया है, उसका कलर चेंज हो जाएगा, तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब सेब हमारा तैयार है खीर के लिए, तो अब हम गैस बंद कर देते हैं और सेब को रख देते हैं। अब हम चढ़ा लेंगे एक पैन में दूध। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें डाल दूँगी मैं एक गिलास दूध। ये फुल क्रीम दूध है। अगर आपके पास फुल क्रीम दूध नहीं है तो आप उसमें ताज़े दूध की मलाई भी यूज कर सकते हैं। जब इसमें उबाला जाएगा तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। देखिए इलायची पाउडर से खीर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाता है, तो इलायची पाउडर ज़रूर डालिए। जब ये खीर हमारी गाढ़ जब हमारा दूध ये गाढ़ा सा हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे हम चीनी। चीनी यहाँ पर सिर्फ मैंने दो चम्मच डाली है क्योंकि सेब खुद ही मीठा होता है, तो अगर ज़्यादा चीनी डालेंगे तो खीर ज़्यादा मीठी हो जाएगी। अब जब ये दूध हमारा रबड़ी के जैसा गाढ़ा हो जाएगा तो उसके बाद हम इसे हल्का सा ठंडा करके सेब में मिक्स कर देंगे। देखिए ठंडा सेब को भी ठंडा कर लिया है और दूध को भी ठंडा सा कर लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि सेब हल्का सा कभी-कभी खट्टा भी निकलता है तो उससे क्या होता है दूध फट जाता है और खीर का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो सेब को भी ठंडा कर लेना और दूध को भी हल्का सा ठंडा कर लेना है। और ये अब हमारी खीर तैयार है। अब इसको निकालेंगे हम सर्विंग बाउल में और थोड़ी सी इसकी सजावट के लिए जो हमने सामान लिया है वो हम इसमें डाल देंगे।
तो अब डाल देती हूँ मैं इस पर ताज़ा नारियल कटा हुआ और थोड़ा सा डाल दूँगी पिस्ता। आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये डाल दिया मैंने थोड़ा सा पिस्ता। तो अब खीर तैयार है हमारी सर्व करने के लिए। आप चाहें तो इसे फ्रिज में रखकर ठंडी करके भी खा सकते हैं और चाहें तो गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं। वैसे तो खीर ठंडी ही अच्छी लगती है। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.